दोस्तो सापो का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में फिल्मों से लेकर अंडविस्तवात तक बाते घूमने लगती है सापो को लेकर दुनिया भर के लोगों में काफी ब्रहम देखने को मिलता है कई लोगों को सापो को नाम सुनते ही उनका रूप का फुत्री है क्योंकि इस धर्थी पर साफ सबसे खतरनाग जीयों में से एक है इनका थोड़ा सा भी जायर हम इंसानों का खेल खत्म कर सकता है पूरी दुनिया में साफों की पचीसों से अधिक परजातिया पाई जाती है इन में से करीब 500 परजातिया जायरीली भी होती है ये माना जाता है कि समुद्री स्नैक इतना जहरीला होता है कि उसका कुछ मिली ग्राम जहर से 1000 लोगों की मौत हो सकती है इस साफ के जाद अधर सिकार समुद्रे में मचली पकड़ने वाले मचुवारे होते हैं अगर ये किसी इंसान को काट ले तो इस इंसान की मौत है है नंबर टू इंग्लैन टाइपन इसाप जमीन पर पाए जाने वाले साफ़ों में सबसे जहरीला है इसका एक बाइट से सव मिलीग्राम तक जहर होता है जोकि बहुत जादा नहीं होता है पर ये जाहर इतना घातक होता है कि ये 100 इंसानों की मौत की नहीं सुला सकता है England type in snake का जाहर Cobra के तुल्ला में पचास गुना जादा खतानाक होता है Number three Eastern Brown snake Australia में पाय जाने वाले यासा बहुत जरीला होता है इसके जाहर का एक भी तिनका किसी इंसान को खत्व करने के लिए काफी है इस्टन ब्राउन स्नैक आस्टेलियम में इंसानी इलागों के पास जादा पाया जाता है इस साब का एक छोटा सा बच्चा भी किसी इंसान को खत्व करने के लिए काफी है नमब 4 फिलिपीन कोबरा दोस्तों कोबरा की अधिकतर प्रजातिय जैरीली होती है पर फिलिपीन कोबरा में बहुत जादा जायर भरा होता है इसकी सबसे बड़ी खासित्य आए कि यह सिकार को डसने की बजाए उस पर दूर से ही जार ठूखता है ये तीन मीटर के दूरी से भी शिकार पर जahर ठोग सकता है इसका जाहर नियूरो टाक्सिक होता है जो सीधे सांस और दिल पर अधर करता है इसलिए कोबरा जिसको भी काटता है उस इंसान की मौत तुरंत हो जाती है हमारे भारत में इसे फिटार और नाग के नाम से भी जाना जाता है नमबर फाइब ब्लू करेट ये साफ साउथ एसिया और इंडोनेसिया में पाय जाते हैं हमारे गाउं में इसे कुरेट भी कहते हैं ये साफ ज्यादा जहरीले नहीं होते मगर ये इतने भी जहरीले नहीं है कि ये किसी को खाट लिया और उस इंसान की मौत ना हो झाल झाल